जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes YouTube चैनल और एप में दोस्तो अभी तक अगर आपने Self Study Classes का एप डाउनलोड नहीं किया तो एप जरूर डाउनलोड कर लें दोस्तो आप हिंदी साहित का संपूर्ण कोर्स TGT PGT का मॉडल पेपर हिंदी साहित की 3000 प्रशनों की Test Series इंट को आपको दोस्तो इसमें अडवीसन आप ले सकते हैं कम से कम प्राइज में ठीक है तो आज जो तो हम डाउट्स वाले प्रशनों को पढ़ने वाले हैं जो हमेशा एक्जाम में आते हैं तो यहाँ पर बिल्कुल आपको ध्यान से सुनना है आपसे एक प्रशन पूछा जाता है कि उर्वसी की रचनाकार कौन है डाउट्स नमर एक उर्वसी की रचनाकार कौन है तब आपके मन में एक डाउट्स रहता है कि ये तो दिनकर की रचना है ठीक है एक doubts रहता है लेकिन दोस्तों आपको पता है कि एक रचना जैसंकर पिरसाद की भी और बसी है ठीक है यहाँ पर दोनों बिकल्प आपको दिये गए हैं ठीक है आपकी बिकल्प में ऐसे दोनों बिकल्प नहीं दिये जाएंगे जब आपका प्रस्ण पर इच्छा में पूँचा जाएगा एक ही बिकल्प आईगा तो यहाँ पर doubts में नहीं रहना आपको क्या करना है यहाँ पर अगर दिनकर option में आता है तो आप दिनकर लगाएं और जैसंकर पिरसाद आता है तोridisंकर पिरसाद लगाएं क्योंकि और बसी की रचना दोस्तों जैसंकर प्रिसाद ने सबसे पहले की थी फिर बाद में की थी दिनकर ने और दिनकर को एक रचना के लिए दोस्तों क्या मिला था और बसी के लिए ग्यान पीट पुरुसकार भी इने मिला था कम मिला था 1972 में ठीक है तो एचीज आपको याद रख़े ना यानि कि और बसी रचना इन इन दोनों की रचना है ठीक है डाउट्स नमर एक आपका किलियर डाउट्स नमर दो देखते हैं दोस्तों हिंदी का पाड़नी किसे कहा जाता है अब दोस्तों यहाँ पर क्या डाउट्स रहता है आपका सबसे पहले आप से पूछा जाता है हिंदी का पाड़नी और आप आ पाड़नी आपसे पूछा है तब आपका उत्तर होगा किसोरी दास बाचपेई लेकिन अगर यहां पर आपसे पूछा कि हिंदी ब्याकरण का पाड़नी पूछा है तो आप क्या लगाओगे कामता प्रसाद गुरू तो दो क्वेस्चन यहां से आपके डाउट्स वाले किलिय हो जाते हैं क्या क्या हो जाते हैं आपसे नॉर्मल क्वेस्चन आएगा कि हिंदी का पाड़नी किसे कहा जाता तो आप क्या लगाओगे कि सोरी दास बाचपेई अगर आपसे पूछा जाए हिंदी ब्याकरण का पाड़नी किसे कहा जाता तो आप लगाओगे कामता होता है बात कर लेते डाउट्स नमर तीन की प्रियोग बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया अब यहाँ पर क्या डाउट्स रहता है दोस्तों यह डाउट्स रहता कि प्रियोग बाद का जब प्रवरतन या प्रियोग बाद के जब प्रवरतन अग्ये माने जात पही ने सबसे पहली प्रियोग किया था इस प्रियोग बात का किस ने नंद दुलारी बाच पही ने लेकिन अगर यहां question पूछा जाता है कि प्रियोग बात के प्रिबर्तक कौन है तो आप लगाओगे क्या अग्ये प्रियोग बात की प्रिबर्तक कौन है तो अग्ये प्रिय राष्ट्रिय आत्मा नाम से किसे जाना जाता है अब ऐसा अगर question आपसे पूछा जाए तो आप confuse हो जाती हो और आप आखे बंद करके लगा देती माखनलाल चतुर बिदी लेकिन question ऐसा नहीं है question क्या बोला एक राष्ट्रिय आत्मा तो राष्ट्रिय आत्मा अगर आपसे पूछा जाता तो आपका उत्तर होगा राजा राम सोकले अगर आपसे पूछा जाएगा एक राष्ट्रिय आत्मा नाम से किसे जाना जाता तो आप लगाती राजा राम सोकले आती हैं आपसे पुछा जाएगा एक भारती आत्मा किसे जाना जाता है तो आप माखरलाज चुत्रवेदी लगाना और एक राश्टी आत्मा नाम से किसे जाना जाता तो आप क्या लगा होगी राजा राम सुक्ल तो डाउटस नमर चार आपका बिलकुल किरिया ठीक है डाउट्स नमर पाँच है ना अपब्रेंस का भावबूती किसे कहा जाता है तो यहाँ पर दोस्तों दो चीजें बनती हैं एक तो पूचा जाता है अपब्रेंस का बालमी की पूचा जाता है तो अपब्रेंस का बालमी की और अपब्रेंस का भावब कहा जाता दोस्तों पुस्पदंत को अब हमें काई की भबूती लगाना है और इसे हम पुस्पदंत लगा ना तो आप पुछा जाएगे अब रंसका भाल्वूती किसे कहा जाता तो आप अत्तर लगाओगी पुस्पदंत लेकिन अगर आप आप से पूछा जाए कि अब ब्रंस का बाल्लिमी की किसे कहा जाता तो आप क्या लगाओगी स्वेंभू है ना बोले हम तो स्वेंभू बाल्लिमी की हैं स्वेंभू और बाल्लिमी की से बाल्लिमी की तो अब ब्रंस का बाल्लिमी की स्वेंभू अब ब्रंस का भाववूति प classes पर किये जाते हैं जितने भी हमारे students रहते हैं उनके ऐसे ही दोस्तों doubts clear किये जाते हैं तो आप भी self study classes का app जरूर डाउनलोड करें हैना और बहाँ पर अपने doubts clear करें बहाँ पर आप course भी purchase कर सकते हो इंदी साहित संपुन कोर्स हिंदी साहित का दोस्तों टिर्की वीडियो जिसमें विस्तरे तध्यान रहेगा जिसमें टॉपिक वाइस टेस्ट भी रहेंगे हिंदी साहित की तीन हजार प्रशनों की टेस्ट तीरिज आप पर्चेस कर सकते हो हिंदी साहित का दोस्तों टीजीटी पीजीटी का मॉडल पेपर लांच हो गया वो भी आप कर सकते हो ठीक है तुसी प्रकार से आप जोड़े रहें अपना अध्यन करती रहें और बहुत सारे ऐसे ही डाउट